durg पुलगांव स्थित शराब भट्टी में शराब खरीदने के नाम पर हत्या हुई। वही आरोपी ने युवक के गले में चाकू से मारकर फरार हो गया, जिसके बाद durg पुलिस की टीम आरोपी की तलाश में जुट गई है।
durg के पुलगांव शराब भट्टी में बीती रात एक युवक की चाकू से गोद कर हत्या कर दी गई। इस घटना को अंजाम देकर आरोपी युवक मौके से फरार भी हो गया। बता दें, पुलिस के मुताबिक शराब खरीदने को लेकर दोनों युवकों में विवाद हुआ था। पुलिस ने मर्ग कायम कर शव को जिला अस्पताल की मर्चुरी में रखवा दिया है। इसके बाद पुलिस की टीम फरार आरोपी की तलाश करना प्रारंभ कर दी है। गौरतलब है कि पुलगांव थाना प्रभारी ने बताया है कि घटना बुधवार की रात करीब 11 बजे की है। पुलगांव शराब भट्टी में दो युवक अलग-अलग गए थे, जहां दोनों की शराब खरीदने को लेकर विवाद हुआ। इस बीच प्रमोद साहू पर दूसरे युवक ने चाकू से हमला कर दिया, जिससे सीधे उसके गले में मार लगी, जिससे प्रमोद जमीन पर गिर गया और उसके बाद वहां मौजूद शराब भट्टी के लोगों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। मौके पर पहुँची पुलिस ने घायल युवक को जिला अस्पताल ले गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं durg पुलिस इस मामले में आरोपी को ट्रेस कर उसकी तलाश में जुट गई है। मामले को लेकर durg सीएसपी चिराग जैन ने इस तरह की जानकारी मीडिया के समक्ष दी।
कल रात को लगभग साढ़े आठ बजे हम इस एक घटना हुई कि एक पुलगांव थाना क्षेत्र अंतर्गत एक दारू भट्टी में चाकूबाजी हुई है। इसकी हमें सूचना मिली और जिस व्यक्ति को चाकू मारा गया उसको जिला अस्पताल लाया गया और जिसकी बाद में मृत्यु हो गई। तो जिस व्यक्ति ने कार्य किया था उसको पुलिस ने गिरफ्तार किया और उसके खिलाफ अपराध पंजीबद्ध किया और फर्दर उसको कार्रवाई की जा रही है। देखकर अभी तो यही प्रतीत हो रहा है कि उनका आपस में ही वो लोग सब नशे की हालत में थे और उसी नशे में की हालत में उनके विवाद हुआ और विवाद में थोड़ा गर्मी बढ़ी और उसी में उनका फिर चाकूबाजी हो गई।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.